नमस्कार, वेलकम टू मंगल की रेसिपी, आज हम बना रहे है प्याज वर बेसन की सब्जी, बहुत ही आसान है, फटावट बनती है, उतनी ही टेस्टी है यह, तो आए यह किस तरह बनानी है वो देखते है लेकिन इसके पहले, अगर आपने अब तक मेरा चैनल नहीं किया है तो जरू सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए और मेरी रेसिपी को यूहीं लाइक देते रहे है, तो आए बनाते हम प्याज वर बेसन की सब्जी, आज हम बना रहे है एकदम फटाफट बनने वाली बेसन और प्याज की सब्जी, बहुत बेसन लिया है हमने, 1 मिडम साइज का टमाटर, बारी काटली हमने, थोड़ा सा धनिया पत्ता, धोग के अच्छे से काटली है, तीन लिसविन की कलिया हमने ग्रेट कर लिये, चाह शे पाट कड़ी पत्ता लिउज लिया हमने, 1 फ़र टीस्पून लिया हमने हल्दी पाउड एक टीस्पून लिया है हमने लाल काश्मीरी मिर्ची पाउडर, आधा टीस्पून लिया हमने गरम मसाला पाउडर, नमक लेंगे स्वाब के अनुसार, आए हम बेसन और प्यास की सबजी बनाना शुरू करते हैं, कडाई रग दी हमने और इसमें हम यह जो दो टेबल स्पून बेसन लिया है, उसे पहले भूनेंगे धीमी आज पर, बेसन हमारा अच्छे से भून चुका है, अब इसे हम निकाल लेंगे, उसी कडाई में हम तड़का लगाएंगे, मैंने ओईल लिया है, एक टेबल स्पून, अच्छे से ओईल को गरम कर लेंगे, ओईल अग गरम हो चुका है हमारा, इसमें दालेंगे हम यह लेसुन, करी पत्ता, करी पत्ता को हम थोड़ो सा तोड़के डालेंगे, और हिंग और इसे में डालने हमने यह प्यास, थोड़ा सा हाथ से मसल के डालेंगे, ताकि यह अलग हो जाए, खरकली इसकी, और प्यास को हमने भुनना है, इसे थोड़ा साफ्ट कर लेंगे हम, प्यास हमारा सॉफ्ट हो चुका है, अब इसमें डालेंगे हम टमाटर, तमाटर को भी हमने सॉफ्ट करना है इसमें, तमाटर हमारा सॉफ्ट हो चुका है, अब इसमें डालेंगे हम सुखे मसाले, हल्दी पाउडर, धन्या जीरा पाउडर, काश्मीरी लालमेश पाउडर और यह गरम मसाला, भानेंगे हमें यह, अब इसमें डालेंगे हम यह नमक स्वाद के अनुसार, अब नमक को एक बार मिला लेंगे, सब्गी में, और अब हमें डालना है यह भूना हुआ बेशन, अच्छे से इसे मिला लेंगे, और यह फटावड बनती है बेशन और प्याज की सबजी, लेखे कितना खूब सुरब कलर आया है, अब इसमें डालेंगे हम यह थोड़ा सा धनिया पत्ता, तैयार है हमारी बेशन और प्याज की सबजी, बहुत ही फटाफट बनती है, ग्यास को बन कर लेंगे हम, इसे हमने गर्मा गरम ही सव करना है, तैयार है हमारी बेशन और प्याज की सबजी, इस पर थोड़ा सा धनिया पत्ता हम गार्निश करेंगे, और आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है, तो इसे लाइक जरूर दीजिए, और अपने फ्रेंट्स में भी शेर जरूर कीजिए, तैयार है हमारी प्याज और बेशन की सबजी बहुत ही आसान है, उतनी ही टेस्टी है ये, आप जरूर बनना के देखिए, और आपके देते रहिए, और ये मेरी रेसिपी देखने के लिए, थैंक यू